दोस्तों नमस्कार, Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दिल्ली दंगा मामले में हाईकोर्ट ने यूपीए की धाराओं में गिरफ्तार पिंजरा तोड़ कार्यकर्ता देवांगना कलिता, नताशा नरवाल और जामिया के छात्र आसिफ इकबाल को जमानत दे दी है। यह मामला 24 फरवरी 2020 को उत्तर पूर्वी दिल्ली में संशोधित नागरिकता कानून के समर्थकों और विरोधियों के बीच हुई हिंसा से जुड़ा है, जो बाद में सांप्रदायिक संघर्ष में बदल गया था। हिंसा में तिरपन लोगों की मौत हुई थी और करीब 200 लोग घायल हो गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने आज केरल के दो मछुआरों की हत्या के मामले में आरोपी इटली के नाविकों के खिलाफ केस बंद कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला केंद्र की याचिका पर विचार करने के बाद सुनाया। शीर्ष अदालत ने पीड़ितों के उत्तराधिकारियों को चार-चार करोड़ मुआवजे का आदेश दिया है। केरल हाईकोर्ट में पीड़ितों के परिवार के हितों की रक्षा के लिए मुआवजे का पैसा जमा होने वाला है। लद्दाख की गलवान घाटी में भारत चीन के बीच खूनी झड़प को आज एक साल पूरे हो गए। इस झड़प में बिहार रेजिमेंट के कर्नल संतोष बाबू समेत भारत के 20 सैनिक शहीद हो गए थे। चीनी सेना के भी कई सैनिक मारे गए थे। हालांकि चीन ने एक साल बाद भी कोई आधिकारिक आंकड़ा जारी नहीं किया। आज इन शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि दी गई। बता दें कि गलवान सीमा पर शांति तो है, लेकिन विवाद खत्म नहीं हुआ है। इस विवाद को लेकर चीन के साथ 11 दौर की बैठक और बातचीत हो चुकी है। वहीं इस पर कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी ने सरकार की भूमिका पर सवाल उठाए हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी ने श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट पर जमीन खरीद में लगे आरोपों पर संज्ञान लेते हुए ट्रस्ट और जिला प्रशासन से विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। आप नेता मनीष सिसोदिया ने ट्रस्ट द्वारा राम मंदिर के लिए बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर जमीन की सौदेबाजी में करोड़ों रुपए के घोटाले का आरोप लगाया था। हालांकि ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने आरोपों को पूरी तरह से सियासी बताकर खारिज किया। वहीं आज सीएम योगी ने इसकी जानकारी मंगाई है। दिल्ली एम्स में आज से 6 साल से लेकर 12 साल तक के बच्चों पर कोरोना वैक्सीन का ट्रायल शुरू हो गया। कम्युनिटी मेडिसिन विभाग के डॉक्टरों के अनुसार शनिवार तक एम्स में 12 साल से 18 साल के 10 बच्चों को वैक्सीन दी गई। जांच रिपोर्ट आने के बाद बाकियों को भी डोज दी जाएगी। जल्द ही 2 साल से 6 साल के बीच बच्चों पर कोरोना वैक्सीन की ट्रायल होने वाली है। असल में कोरोना की तीसरी संभावित लहर का बच्चों पर ज्यादा असर दिखने की संभावना है, जिसे देखते हुए वैक्सीनेशन पर जोर दिया जा रहा है। फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत को पासपोर्ट रिन्यूअल मामले में बॉम्बे हाईकोर्ट ने राहत नहीं दी है। मामले की अगली सुनवाई 25 जून को होगी। दरअसल नफरत भरे ट्वीट के लिए कंगना के खिलाफ बांद्रा पुलिस स्टेशन में देशद्रोह के आधार पर एफआईआर दर्ज है। फिलहाल फिल्म धाकड़ की शूटिंग के लिए कंगना को बुडापेस्ट जाना है, लेकिन पासपोर्ट विभाग ने इसी एफआईआर के कारण उनका पासपोर्ट रिन्यू करने पर आपत्ति जाहिर की है।
Mumbai से सटे थाने की श्रीनगर पुलिस ने मराठी एक्टर मयूरेश कोटकर को राज्य के मंत्री एकनाथ शिंदे के खिलाफ सोशल मीडिया पर कथित रूप से आपत्तिजनक बयान देने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। मयूरेश ने बीते शुक्रवार को नगर विकास मंत्री के फेसबुक पेज पर कथित रूप से अपमानजनक सामग्री पोस्ट की थी। पोस्ट इतना आपत्तिजनक था कि इससे दो समुदायों के बीच लड़ाई हो सकती थी, जिसे देखते हुए पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया, जहां से उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू को प्रभाव से निलंबित करने को लेकर आज शिरोमणि अकाली दल ने सिसवा में मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के आवास के बाहर प्रदर्शन किया। अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने कहा कि सिद्धू तत्काल इस्तीफा दें, वरना सरकार उन्हें बर्खास्त कर दे। प्रदर्शनकारियों पर यहां पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल कर रोकने की कोशिश की। पुलिस ने सुखबीर सिंह बादल को हिरासत में ले लिया है। दिल्ली में आज आपके राज्यसभा सांसद संजय सिंह के घर पर कुछ अज्ञात लोगों ने हमला बोल दिया। संजय सिंह ने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी साझा की। उन्होंने बताया कि हमलावर उनके खिलाफ और राम जन्मभूमि ट्रस्ट को लेकर नारे लगा रहे थे। असल में संजय सिंह ने कुछ दिन पहले ही राम जन्मभूमि ट्रस्ट की जमीन खरीद में घोटाले का आरोप लगाया था। फिलहाल पांच की संख्या में आए हमलावरों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। लोक जनशक्ति पार्टी यानी एलजेपी ने आज चिराग पासवान को राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटा दिया। पशुपतिनाथ पारस के इस फैसले के बाद पटना में जमकर हंगामा हुआ। चिराग के समर्थकों ने इसे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की रणनीति और पशुपति पारस का कारनामा बताते हुए उनका पुतला फूंका और जमकर नारेबाजी की। फिलहाल चिराग के हटने के बाद पशुपतिनाथ पारस 20 जून तक एलजेपी के अंतरिम अध्यक्ष बने रहेंगे। वहीं चिराग पासवान ने अपने पांच सांसदों को भी बर्खास्त कर दिया है। लोजपा को तोड़ने को लेकर सीएम नीतीश पर गंभीर आरोप लग रहे हैं। यूपी के इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक अहम फैसला सुनाते हुए कहा है कि अगर पति नाबालिग है तो वो बालिग पत्नी के साथ नहीं रह सकता। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि नाबालिग पति को उसकी बालिग पत्नी को सौंपना पॉक्सो एक्ट के तहत अपराध होगा। कोर्ट में लड़के की मां ने याचिका दाखिल कर उसकी अभिरक्षा की मांग की थी, लेकिन लड़का मां की बजाय पत्नी के साथ रहना चाहता था। इस पर जस्टिस जे जे मुनीर की बेंच ने फैसला देते हुए कहा, क्योंकि लड़का मां के साथ भी नहीं रहना चाहता, इसलिए उसे 4 फरवरी 2022 तक बालिग होने तक आश्रय स्थल में रखा जाए। कोर्ट ने दोनों की शादी को भी शून्य यानी निरस्त कर दिया। आज के बुलेटिन Khabar Din Bhar में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन मुंबई, naviMumbai और महाराष्ट्र समेत देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1india। नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1Indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।